आउजबिल्लाहिमन शरीत और नुराजीम बिसमिल्लाहिर रह्मान रहीम नाजरीन ये पच्छेती काष्ट थी कैनौला की ये अब देख लें ये डेड़ेकर जमीन है इस पे हमने पच्छेती कैनौला काष्ट की थी और इसको तकरीबन हमने काष्ट जो किया है वो नुवंब परकी यकम यकम यदो को इस डेट को किया है तो उसके बाद मसला यह बनाएगे इसमें पहले हमने राया कर राया कि फसल काष्ट की थी जो कि पिछले साल कफी ज्यदेश में उसका बीज गिर गया था तो जिसकी वजह से इस दफ़ाइस में हमने कहना वाश्ट की तो वह भी मेंनी आ रहा है कि इसको उसके तो कुछ रही को सबस्कारिया तो कुछ हमने भी चीज़ें नोट की है तो इसका jour मरी नजर ayam ये पोदा का है ये पहले वाली फसल थी जो जिसको लोबिया बोलते थे हैं यह उसका पॉदा और यह वाला र्या का पोदा और पॉदा और पॉदा इसमें फरक है कि इसके पत्ते यह थोड़े से कुछ और तरह के हैं और इसके पत्ते आप देखें तो यह इसके पत्तों में काट से हैं और साथ यह पहचान है कि यह बड़े समूद से हैं और यह हाड पत्ते हैं थोड़े से देखने में पता चाल जाता है क्योंकि शुरू में नहीं पता चल रहा था अब जब इसके तीन से चार पत्ति निकल आए तो अब इसमें पता चल रहा है तो अब इसके च्छद्राइए करेंगे च्छद्राइए में यह होगा कि हम जो कैनोला सिरफ है उसको छोड़ेंगे जैसे कि यह आप दो पोदे कैनोला के हैं तो इन दोनों पोदों को हम छोड़ देंगे और इस एरिये में उसके इसके इनको हमने खत्मक देना है यह से लेकन यह जगा पहुंद जियादा है तो इसमें भी थोड़ी सी हम जगा ध्यदक बिमा देंगे जैसे कि इसका अब यहांसे हम उतार लेंगे यह देखेग अब यह वह लाब हमारे पास पोदा है तो one अच्छा लेकल में इसको हम उखार देंगे एक हमए को अब आप ने फॉजuben वो कर दिये हैं और वक्रादोल्ब सिर्फ हम छोड़ दिये जर्ड़ दिए और यहीं कि इसमें कि आया का है इसको हम यहां से अल स्थिखे उति आप देखने के थोड़ी सी मिशक्कत वाला काम तो है लेकिन यह है कि अगर आप यह हो जाएगा ना तो इसमें काफी हाद तक इसको छदराई जगा भी सारी अल्यादा से मिल जाएगी और यह पौदे अच्छी तरह ग्रोध करेंगे जैसे कि यह भी अब कैनुला का पौदा यह रहा गया एक यह रहा गया एक यह और एक यह यह तीन चार पौदे यहां पर हमने छोड़ दी है तो यह भी छोटा सा लेकिन इनको छोड़ देंगे अगर तो इनके किस्मत होगे तो बाच जाएंगे अधर वाइस नहीं बचेंगे तो इसके इलावा फिर इसमें एक यह वाला पौदा जो है जे कैन लागा है यह राया का है है यह कैन अमें पत्तों के अंदर से पता चलता है कि कि यह क्या है आप फरक देख लें फरक आपको नजरा जाएगा इसका अब मैं इसको खाड़ दूगा यह जो राया है यहां से क्योंकि यह बीज बहुत जदा इसमें गिर गया था जिसके वज़ए से यह अब मसला है इसके साथ द्रवाइस भीज हमने इसमें बिलकुल नॉर् दिया जाए तो यह देखें जी यह कैनोला का पौदयक रहा गया यह रहा गया और यह इतनी जगों मैंने यह सारी चीज़ें यह वाले पौदे हमने छोड़ दिये हैं अब इनको जब हम यह इस तरह चद्राइब कर लेंगे तो फिर इसको पानी देंगे तो एक तो इसको ड यह सारे पौदे हमने चोटे-चोटे थे यह राया कर लिए हैं और यह जगह आप देखने यह इस जगह में पर मैंने सफाई की है थोड़ी सी लेकिन यह बहुत अच्छा पौदा बन जाएगा जाब यह इसको फर्टिलाइजर मिलेंगे तो इस तरह इसको हम करेंगे यह सा के साथ गहाई की थी पिछले साल तो उस वजजे से यह देख लें कितना ज्यादा इसमें मसला है यह अब दूप इनिशाला यह जिस तरह की लागरी है इस तरह की दूप लगेगी तो यह मजीद इसके पत्तों में निकार पैदा हो जाएगा यह इसको पहचान करना असान हो में तो दूसरी ऐक के और गहएखलों साल DAVID इनि यह जाता है तो हर फसली अच्छी रहती आए जियर पक्षेती होती है उसमें मसलह होता है टो जैसे-सलिंदार हो जाते हैं दो पार सकता हैं तो इना देख तिधा सबस्क्कार आइए जो भी खादे में गारा डालेंगे वक्तन पर वक्तन आपके साथ शेट करेंगे इजाज़त दीजिये अल्लाहाफीज